हेलो, स्वागत है आपका फ्री जीके के चैनल पे। मेरा नाम है किरण भावर। आज के इस वीडियो में हम करंट अफेयर से कवर करेंगे वर्तमान में कौन क्या है। मार्च 2023 का न्यू अपडेट है। आप चाहे किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करें, इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखकर जरूर जाइएगा। सारे क्वेश्चन सिलेक्टेड हमने कवर करवाए हैं और पिछले कई सालों से ये क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं। लास्ट में क्वेश्चन पूछा है आप सभी लोगों से मैंने, जिसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय वायुसेना के नए उप प्रमुख कौन बने हैं? इसका आंसर होगा ऑप्शन डी वाला, अमरप्रीत सिंह। अमरप्रीत सिंह बने हैं भारतीय वायुसेना के नए उप प्रमुख। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागरिक उड्डयन महानिदेशालय के नए महानिदेशक कौन बने हैं? इसका आंसर होगा ऑप्शन बी वाला, विक्रम देवदत्त। विक्रम देवदत्त बने हैं नागरिक उड्डयन महानिदेशालय के नए महानिदेशक। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल्ली की नई मेयर के रूप में किसे चुना गया है? काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आंसर होगा ऑप्शन डी वाला, शैली ओबेरॉय। शैली ओबेरॉय को दिल्ली के नए मेयर के रूप में चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिक्की ने किसे अपना नया महासचिव नियुक्त किया है? FICCI, F I C C I. Correct answer क्या होगा इसका? ऑप्शन सी, सी वाला सही है, शैलेश पाठक। शैलेश पाठक को फिक्की ने अपना नया महासचिव नियुक्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत देश के इक्यासीवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? शतरंज में ग्रैंड मास्टर बनाए जाते हैं। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी वाला, सैतन दास। सैतन दास बने हैं भारत देश के इक्यासीवें शतरंज ग्रैंड मास्टर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय ओलंपिक संघ के एथलीट आयोग के अध्यक्ष कौन बने हैं? किसे चुना गया है? मैरी कॉम को चुना गया है। आंसर होगा ऑप्शन डी वाला, मैरी कॉम। भारतीय ओलंपिक संघ के एथलीट आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? मैरी कॉम को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में देश के नई राष्ट्रपति कौन बनी है? इसका आंसर होगा ऑप्शन डी वाला, द्रौपदी मुर्मू। भारत देश के नए राष्ट्रपति कौन है? द्रौपदी मुर्मू। भारत देश की प्रथम महिला आदिवासी राष्ट्रपति हैं द्रौपदी मुर्मू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में देश के नए उपराष्ट्रपति कौन बने हैं? आंसर होगा ऑप्शन बी वाला, श्री जगदीप धनखड़। श्री जगदीप धनखड़ है भारत देश के नए उपराष्ट्रपति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में देश के प्रधानमंत्री कौन है? आंसर होगा ऑप्शन ए वाला, श्री नरेंद्र मोदी। श्री नरेंद्र मोदी हैं भारत देश के प्रधानमंत्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश में सर्वोच्च न्यायालय के पचासवें मुख्य न्यायाधीश कौन है?
आंसर होगा ऑप्शन सी वाला धनंजय यशवंत चंद्रचूड़। डी वाई चंद्रचूड़ है सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में देश में महान्यायवादी कौन है? महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया कौन है? आर वेंकट रमनी है। आंसर होगा ऑप्शन बी वाला आर वेंकट रमनी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वर्तमान समय में देश में सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया कौन है? आप भी गेस कीजिए। आंसर क्या होगा इसमें से? चार ऑप्शन है। आंसर ऑप्शन डी वाला तुषार मेहता। इनका नाम है तुषार मेहता। ये सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान समय में देश में राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण के अध्यक्ष कौन है? आंसर होगा ऑप्शन सी वाला आदर्श कुमार गोयल। आदर्श कुमार गोयल है राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण के अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान समय में राज्यसभा के सभापति कौन है? आंसर होगा ऑप्शन ए वाला जगदीप धनखड़। जगदीप धनखड़ है राज्यसभा के सभापति। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान समय में राज्यसभा के उपसभापति कौन है? आंसर होगा ऑप्शन ए वाला हरिवंश नारायण सिंह। याद रखिएगा, राज्यसभा के उपसभापति कौन है? हरिवंश नारायण सिंह है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में राज्यसभा के महासचिव कौन है? काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आंसर होगा ऑप्शन बी वाला प्रमोद चंद्र मोदी। प्रमोद चंद्र मोदी हैं राज्यसभा के महासचिव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में कांग्रेस के अध्यक्ष कौन है? कांग्रेस के नए अध्यक्ष बने हैं, नाम है इनका मल्लिकार्जुन खड़गे। याद रखिएगा, मल्लिकार्जुन खड़गे हैं कांग्रेस के अध्यक्ष। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। वर्तमान समय में राज्यसभा के सत्ता पक्ष नेता कौन है? गेस कीजिए करेक्ट आंसर क्या होगा। क्या नाम है इनका? इनका नाम है पीयूष गोयल। पीयूष गोयल है राज्यसभा के सत्ता पक्ष नेता। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान समय में लोकसभा के अध्यक्ष कौन है? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए वाला ओम बिरला। ओम बिरला है लोकसभा के अध्यक्ष। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। वर्तमान समय में लोकसभा के नेता विपक्ष कौन है? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए वाला अधीर रंजन चौधरी। अधीर रंजन चौधरी हैं लोकसभा के नेता विपक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान समय में लोकसभा के महासचिव कौन है? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी वाला उत्पल कुमार सिंह। उत्पल कुमार सिंह है लोकसभा के महासचिव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन है? काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, गेस कीजिए। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? गेस कीजिए। आंसर होगा ऑप्शन सी वाला राजीव कुमार 25वें मुख्य निर्वाचन आयुक्त हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वर्तमान समय में चुनाव आयुक्त कौन है? चुनाव आयुक्त हैं अरुण गोयल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में उप चुनाव आयुक्त कौन है? देखिए तीनों में फर्क है। मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? राजीव कुमार है। और चुनाव आयुक्त कौन है? अरुण गोयल है। अब आपसे पूछा है उप चुनाव आयुक्त कौन है? कौन है? अजय भादु है। तीनों नाम आपको याद रखने हैं, तीनों काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है और कई बार एग्जाम में आ चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, वर्तमान समय में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कौन है? इसका आंसर होगा ऑप्शन ए वाला, गिरीश चंद्र मुर्मू। गिरीश चंद्र मुर्मू है नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में महालेखा नियंत्रक कौन है? हाल ही में नए बने हैं, क्या नाम है इनका? इनका नाम है एस एस दुबे। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्योंकि अभी हाल ही में इनकी नियुक्ति हुई है, याद रखना आपको। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कौन है? गिरीश चंद्र मुर्मू है। और महालेखा नियंत्रक कौन है? तो एस एस दुबे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, वर्तमान समय में देश के सर्वोच्च सेनापति कौन है? देश के सर्वोच्च सेनापति कौन होते हैं? जो राष्ट्रपति हैं। राष्ट्रपति अभी कौन है? श्रीमती द्रौपदी मुर्मू। आंसर होगा ऑप्शन बी वाला, सर्वोच्च सेनापति कौन है? द्रौपदी मुर्मू है। नेक्स्ट है, वर्तमान समय में देश के वायुसेना अध्यक्ष कौन है? वायुसेना अध्यक्ष कौन है? वी आर चौधरी है। याद रखिएगा, वी आर चौधरी वायुसेना अध्यक्ष है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में देश के नौसेना अध्यक्ष कौन है? आंसर होगा इसका ऑप्शन ए वाला, आर हरि कुमार। आर हरि कुमार है नौसेना अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान समय में देश के थल सेना अध्यक्ष कौन है? थल सेना अध्यक्ष है मनोज पांडे। आंसर होगा ऑप्शन सी वाला, मनोज पांडे। तीनों नाम आपको याद रखने हैं। वायुसेना अध्यक्ष कौन है? वी आर चौधरी. नौसेना अध्यक्ष कौन है? आर हरि कुमार। और थल सेना अध्यक्ष कौन है? मनोज पांडे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश के नए चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन बने हैं? पहले बिपिन रावत थे, इनके बाद बने हैं अनिल चौहान। याद रखिएगा, अनिल चौहान है chief of defence staff. Next question है, वर्तमान समय में देश के सैन्य अभियान के महानिदेशक कौन है? डीजीएमओ कौन है? आंसर होगा इसका ऑप्शन बी वाला, मनोज कटियार। लेफ्टिनेंट जनरल मनोज कुमार कटियार हैं सैन्य अभियान के महानिदेशक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में कैबिनेट सचिव कौन है? आंसर होगा ऑप्शन ए वाला, राजीव गाबा। राजीव गाबा है कैबिनेट सचिव। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान समय में प्रधानमंत्री के प्रधान सचिव कौन है?
आंसर ऑप्शन बी वाला पी के मिश्रा। पी के मिश्रा है प्रधानमंत्री के प्रधान सचिव। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान समय में देश के रक्षा वित्तीय सचिव कौन है? आंसर होगा ऑप्शन ए वाला गार्गी कौल। गार्गी कौल है रक्षा वित्तीय सचिव। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान समय में देश के विदेश सचिव कौन है? आंसर होगा ऑप्शन सी वाला विनय कुमार क्वात्रा। याद रखिएगा विनय कुमार क्वात्रा है विदेश सचिव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में गृह सचिव कौन है? आंसर होगा ऑप्शन ए वाला अजय कुमार भल्ला। अजय कुमार भल्ला है गृह सचिव। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान समय में वित्तीय सचिव कौन है? गेस कीजिए, आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी सही है, टीवी सोमनाथन। टीवी सोमनाथन है वित्तीय सचिव। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान समय में रक्षा सचिव कौन है? इसका आंसर आप बताइए। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा चर्चा में रहते हैं ये। इनका नाम है गिरिधर अरमाने। गिरिधर अरमाने है रक्षा सचिव। वैसे जितने भी सचिव और सलाहकार हैं सबके नाम आपको पता होना चाहिए, कई बार एग्जाम में क्वेश्चंस आ चुके हैं। नेक्स्ट है, वर्तमान समय में राजस्व सचिव कौन है? आंसर होगा ऑप्शन ए वाला संजय मल्होत्रा। संजय मल्होत्रा है राजस्व सचिव। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान समय में राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है? आंसर होगा ऑप्शन ए वाला अजीत डोवाल। अजीत डोवाल है राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान समय में उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है? करेक्ट आंसर ऑप्शन बी वाला पंकज कुमार सिंह। पंकज कुमार सिंह है उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वर्तमान समय में भारत सरकार के प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार कौन है? आंसर होगा ऑप्शन बी वाला अजय कुमार सुद। अजय कुमार सुद हैं भारत सरकार के प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान समय में प्रधानमंत्री के सलाहकार कौन है? आंसर होगा ऑप्शन ए वाला तरुण कपूर। तरुण कपूर हैं प्रधानमंत्री के सलाहकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के सतर्कता आयुक्त कौन है? आंसर होगा इसमें से ऑप्शन डी वाला प्रवीण कुमार श्रीवास्तव। प्रवीण कुमार श्रीवास्तव है, पहले सुरेश एन पटेल थे, अब कौन है? प्रवीण कुमार श्रीवास्तव है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में केंद्रीय जांच ब्यूरो सीबीआई के विशेष निदेशक कौन है? आंसर होगा ऑप्शन ए वाला प्रवीण सिन्हा। प्रवीण सिन्हा है सीबीआई के विशेष निदेशक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में केंद्रीय जांच ब्यूरो के निदेशक कौन है?
आंसर होगा इसका ऑप्शन सी वाला, सुबोध कुमार जायसवाल। सुबोध कुमार जायसवाल है केंद्रीय जांच ब्यूरो के निदेशक। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान समय में मुख्य सूचना आयुक्त कौन है? आंसर होगा इसका ऑप्शन ए वाला, यशवर्धन कुमार सिन्हा। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यशवर्धन कुमार सिन्हा है सीआईसी मुख्य सूचना आयुक्त। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान समय में इंटेलिजेंस ब्यूरो के निदेशक कौन है? आईबी के निदेशक कौन है? तपन कुमार डेका है। आंसर होगा ऑप्शन ए वाला, तपन कुमार डेका। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान समय में रिसर्च एंड एनालिसिस विंग के प्रमुख कौन है? आंसर होगा ऑप्शन सी वाला, सामंत कुमार गोयल। सामंत कुमार गोयल है रिसर्च एंड एनालिसिस विंग के प्रमुख। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में राष्ट्रीय जांच एजेंसी के महानिदेशक कौन है? आंसर होगा ऑप्शन बी वाला, दिनकर गुप्ता। दिनकर गुप्ता है राष्ट्रीय जांच एजेंसी के महानिदेशक। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान समय में प्रवर्तन निदेशालय के निदेशक कौन है? आंसर होगा ऑप्शन डी वाला, संजय कुमार मिश्रा। संजय कुमार मिश्रा बने हैं प्रवर्तन निदेशालय के निदेशक। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान समय में सशस्त्र सीमा बल के महानिदेशक कौन है? गेस कीजिए आंसर क्या होगा। नई बनी है, इनका नाम है रश्मि शुक्ला। आंसर होगा ऑप्शन सी वाला, रश्मि शुक्ला। देखिए बहुत बार यहाँ पर बदल चुके हैं, पहले एस एल थाउसेन थे, उसके बाद अने, अने, अनीश दयाल सिंह बने थे और बाद में अभी हाल ही में इन्हें बनाया गया है रश्मि शुक्ला को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में सीमा सुरक्षा बल के महानिदेशक कौन है? बीएसएफ के महानिदेशक कौन है? आंसर होगा ऑप्शन बी वाला, पंकज सिंह है। पंकज सिंह है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान समय में केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के महानिदेशक कौन है? सीआरपीएफ के महानिदेशक कौन है? आंसर होगा ऑप्शन सी वाला, S L Thaosen. Next question, वर्तमान समय में केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के महानिदेशक कौन है? आंसर होगा ऑप्शन सी वाला, शीलवर्धन सिंह। शीलवर्धन सिंह बने हैं केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के महानिदेशक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड के महानिदेशक कौन है? आंसर होगा ऑप्शन ए वाला, M A Ganapati. M A Ganapati है राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड के महानिदेशक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में विशेष सुरक्षा समूह के निदेशक कौन है?
आंसर होगा ऑप्शन ए वाला, अरुण कुमार सिन्हा। अरुण कुमार सिन्हा बने हैं विशेष सुरक्षा समूह के निदेशक। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान समय में भारत तिब्बत सीमा पुलिस के महानिदेशक कौन है? आईटीबीपी के महानिदेशक कौन है? आंसर होगा ऑप्शन सी वाला, अनीस दयाल सिंह। अनीस दयाल सिंह बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान समय में राष्ट्रीय कैडेट कोर के महानिदेशक कौन है? राष्ट्रीय कैडेट कोर के, ओके, राष्ट्रीय कैडेट कोर के महानिदेशक कौन है? एनसीसी के। आंसर होगा ऑप्शन ए वाला, गुरबीर पाल सिंह। याद रखिएगा, गुरबीर पाल सिंह है एनसीसी के महानिदेशक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में भारतीय तटरक्षक बल के महानिदेशक कौन है? आंसर होगा ऑप्शन ए वाला, वी एस पठानिया। वी एस पठानिया है भारतीय तटरक्षक बल के महानिदेशक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल के महानिदेशक कौन है? काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। एनडीआरएफ की टीम हमेशा चर्चा में रहती है जब भी कोई राष्ट्रीय आपदा आती है। राष्ट्रीय आपदा आती है या फिर अंतर्राष्ट्रीय आपदा आती है या फिर कोई प्राकृतिक आपदा आती है तो एनडीआरएफ की टीम बहुत ज़्यादा चर्चा में रहती है। आंसर क्या होगा इसका? ऑप्शन ए वाला, मृणालिनी श्रीवास्तव। मृणालिनी श्रीवास्तव है राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल की महानिदेशक। नेक्स्ट देखिएगा, वर्तमान समय में रेलवे सुरक्षा बल के महानिदेशक कौन है? यह क्वेश्चन भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आंसर होगा इसका ऑप्शन सी वाला, संजय चंदर। संजय चंदर है रेलवे सुरक्षा बल के महानिदेशक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में असम राइफल्स के महानिदेशक कौन है? आंसर होगा ऑप्शन डी वाला, प्रदीप चंद्रन नायर। प्रदीप चंद्रन नायर है असम राइफल्स के महानिदेशक। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान समय में भारत सरकार के मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन है? आंसर क्या होगा इसका? ऑप्शन ए वाला, वी अनंत नागेश्वरन। वी अनंत नागेश्वरन है मुख्य आर्थिक सलाहकार भारत सरकार के। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान समय में नीति आयोग के चेयरमैन कौन है? इसके अध्यक्ष कौन है? आंसर होगा ऑप्शन ए वाला, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। ये भारत देश के प्रधानमंत्री हैं जो नीति आयोग के वर्तमान अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है? नीति आयोग के उपाध्यक्ष का नाम है सुमन कुमार बैरी। आंसर होगा ऑप्शन सी वाला, सुमन कुमार बैरी। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान समय में नीति आयोग के सीईओ कौन है? नए बने हैं हाल ही में, इनका नाम है बी वी आर सुब्रमण्यम. याद रखिएगा, बी वी आर सुब्रमण्यम है। तीनों नाम आपको याद रखने हैं। नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है? नरेंद्र मोदी जी, जो वर्तमान में देश के प्रधानमंत्री हैं। नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है? सुमन कुमार बैरी हैं। और नीति आयोग के सीईओ कौन है? कौन है? B V R Subrahmanyam.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष कौन है? इसका आंसर होगा ऑप्शन बी वाला, ऑप्शन ए वाला, मनोज सोनी। मनोज सोनी है, डॉक्टर मनोज सोनी इनका नाम है, जो संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष है, यूपीएससी के अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाईसवें विधि आयोग के अध्यक्ष कौन है? करेक्ट आंसर क्या होगा इसका? ऑप्शन सी वाला, ऋतुराज अवस्थी। पहले बलवीर सिंह चौहान हुआ करते थे, इनकी जगह पर कौन आए हैं? ऋतु ऋतुराज अवस्थी आए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वर्तमान समय में राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष कौन है? इसमें से आंसर होगा ऑप्शन डी वाला, रेखा शर्मा। रेखा शर्मा है राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष कौन है? आंसर क्या होगा इसका? ऑप्शन डी वाला सही है, हंसराज गंगाराम अहीर। हंसराज गंगाराम अहीर पहले भगवान लाल साहनी हुआ करते थे, इनके जगह पर कौन आए हैं? हंसराज गंगाराम अहीर आए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में कर्मचारी चयन आयोग के अध्यक्ष कौन है? ssc के अध्यक्ष कौन है? आंसर होगा ऑप्शन ए वाला, एस किशोर। याद रखिएगा, एस किशोर है कर्मचारी चयन आयोग ssc के अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सातवें वेतन आयोग के अध्यक्ष कौन है? गेस कीजिए इसमें से करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर ऑप्शन ए वाला, अशोक कुमार माथुर। अशोक कुमार माथुर है सातवें वेतन आयोग के अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकपाल के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? आंसर होगा ऑप्शन डी वाला, प्रदीप प्रदीप कुमार मोहंती। प्रदीप कुमार मोहंती है लोकपाल के वर्तमान अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? आंसर होगा ऑप्शन सी वाला, एन के सिंह। एन के सिंह है पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान समय में भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के अध्यक्ष कौन है? गेस कीजिए आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर ऑप्शन डी वाला, संगीता वर्मा। संगीता वर्मा है, पहले अशोक कुमार गुप्ता हुआ करते थे, अब कौन है? संगीता वर्मा है, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग की अध्यक्ष है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के अध्यक्ष कौन है? आंसर होगा ऑप्शन डी वाला, हर्ष चौहान। हर्ष चौहान है राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान समय में राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष कौन है?
करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए वाला विजय सांपला। याद रखिएगा विजय सांपला है राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष कौन है? आंसर होगा ऑप्शन ए वाला अरुण कुमार मिश्रा। अरुण कुमार मिश्रा है राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। वर्तमान समय में राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग के अध्यक्ष कौन है? आंसर होगा ऑप्शन सी वाला प्रियांक कानूनगो। प्रियांक कानूनगो है राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग के अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष कौन है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए वाला सरदार इकबाल सिंह लालपुरा। सरदार इकबाल सिंह लालपुरा है राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान समय में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के अध्यक्ष कौन है? इसरो के इसरो के चेयरमैन कौन है? गेस कीजिए। आंसर होगा ऑप्शन ए वाला एस सोमनाथ। एस सोमनाथ है इसरो के अध्यक्ष। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। वर्तमान में परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष कौन है? आंसर होगा ऑप्शन ए वाला नील कमलेश नीलकंठ व्यास। कमलेश नीलकंठ व्यास है परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड के अध्यक्ष कौन है? पहले जी नागेश्वर राव हुआ करते थे, इनकी जगह पर कौन आए हैं? दिनेश कुमार शुक्ला आए हैं। याद रखिएगा दिनेश कुमार शुक्ला हैं अभी वर्तमान में परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड के अध्यक्ष। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। वर्तमान में भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र के निदेशक कौन है? आंसर होगा ऑप्शन डी वाला अजीत कुमार मोहंती। अजीत कुमार मोहंती है भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र के निदेशक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन के अध्यक्ष कौन है? आंसर होगा ऑप्शन सी वाला समीर वी कामत। समीर वी कामत है रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन के अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद के महानिदेशक कौन है? यह क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि कोई पहली बार कोई महिला बनी है इसकी महानिदेशक सी एस I R की। आंसर होगा ऑप्शन डी वाला नलाथम्बी कलाईसेल्वी। नलाथम्बी कलाईसेल्वी है वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद की महानिदेशक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में औद्योगिक एवं विकास अनुसंधान परिषद के अध्यक्ष कौन है?
आंसर होगा इसका ऑप्शन ए वाला, टी रामासामी। टी रामासामी है औद्योगिक एवं विकास अनुसंधान परिषद के अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के निदेशक कौन है? आंसर होगा ऑप्शन सी वाला, doctor S Unnikrishnan Nair. Doctor S Unnikrishnan Nair है विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के निदेशक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष और सीईओ कौन है? आंसर क्या होगा इसका? ऑप्शन ए वाला सही है, अनिल कुमार लाहोटी। अनिल कुमार लाहोटी है रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष और सीईओ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड के अध्यक्ष कौन है? इसमें से करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी वाला, माधवी पुरी बुच। याद रखिएगा, माधवी पुरी बुच है एस ई बी आई की अध्यक्ष, है ना, भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड की अध्यक्ष। ओके, नेक्स्ट है, वर्तमान समय में केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड के सीईओ कौन है? आंसर होगा ऑप्शन सी वाला, रविंद्र भाकर। रविंद्र भाकर है केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड के सीईओ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो के अध्यक्ष कौन है? आंसर होगा ऑप्शन ए वाला, जुल्फिकार हसन। जुल्फिकार हसन बने हैं नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो के अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के अध्यक्ष कौन है? आंसर होगा ऑप्शन बी वाला, नितिन गुप्ता। नितिन गुप्ता बने हैं सीबीडीटी केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान समय में केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर एवं सीमा शुल्क बोर्ड के अध्यक्ष कौन है? इसमें से करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए वाला, विवेक जौहरी। विवेक जौहरी बने हैं सीबीआईसी केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर एवं सीमा शुल्क बोर्ड के अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड के चेयरमैन कौन है? इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी वाला, मिनेश शाह। मिनेश शाह बने हैं इसके चेयरमैन राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड के। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान समय में कंपनी कानून बोर्ड के अध्यक्ष कौन है? करेक्ट आंसर है इसमें से ऑप्शन ए वाला, महेश मित्तल कुमार। महेश मित्तल कुमार बने हैं कंपनी कानून बोर्ड के अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान समय में पेट्रोलियम व प्राकृतिक गैस नियामक बोर्ड के अध्यक्ष कौन है? इसमें से करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी वाला, दिनेश के सराफ। दिनेश के सराफ हैं वर्तमान समय में पीएनजीआरबी के अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान समय में भारतीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण के अध्यक्ष कौन है? टीआरएआई के अध्यक्ष कौन है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आंसर होगा ऑप्शन डी वाला, पीडी वाघेला। पीडी वाघेला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान समय में भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण के सीईओ कौन है? यह क्वेश्चन भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आंसर होगा ऑप्शन ए वाला, सौरभ गर्ग। सौरभ गर्ग हैं भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण के सीईओ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में भारत का महापंजीयक एवं जनगणना आयुक्त कौन है? आंसर क्या होगा इसका बताइए। आंसर इसका ऑप्शन बी वाला, विवेक जोशी। याद रखिएगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, विवेक जोशी है भारत का महापंजीयक एवं जनगणना आयुक्त। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान समय में लोक लेखा समिति के अध्यक्ष कौन है? करेक्ट आंसर ऑप्शन ए वाला, अधीर रंजन चौधरी। अधीर रंजन चौधरी है लोक लेखा समिति के अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में प्राकलन समिति के अध्यक्ष कौन है? आंसर होगा ऑप्शन सी वाला, गिरीश बापट। गिरीश बापट है प्राकलन समिति के अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के अध्यक्ष कौन है? आंसर होगा इसमें से ऑप्शन बी वाला, संतोष कुमार। संतोष कुमार है एनएचएआई के अध्यक्ष, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? आंसर होगा इसमें से ऑप्शन बी वाला, रोजर बिन्नी। रोजर बिन्नी बने हैं भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के अध्यक्ष। लास्ट में क्वेश्चन आप सभी लोगों से मैंने पूछा है, जिसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है। क्वेश्चन है, किस राज्य की सरकार ने लाडली बहना नामक योजना शुरू की है? चार ऑप्शन है आपके पास, करेक्ट आंसर क्या होगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और इस योजना के तहत क्या लाभ मिलने वाला है इसे भी कमेंट करके बताइए। बहुत ज़्यादा चर्चा में है आजकल यह योजना। चलिए आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव और नॉलेजेबल लगी है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन आइकन पर ऑल प्रेस ज़रूर कर दें। जब भी हम एक न्यू वीडियो अपलोड करेंगे तो एक नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएगा। Thank you.